Hello students, in the previous video we completed chapter number 4. In this video we discuss about features in paint, chapter number 5. Okay, तो इसमें देखते हैं बेटा कॉम्पी बोलता है hi friends, in the previous class you learn to draw and colour the paint, colour in paint. ठीक है, हेलो दोस्तों, आपने पिछले कक्षाओं में आप जान चुके हो, लर्न कर चुके हो draw and colour in paint. ठीक है, पेंट में कैसे ड्रॉ और कलर किया जाता है। I hope you must have practice a lot. ठीक, I hope कि आप लोग बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस भी किए होंगे। So want to learn some new features in paint that makes our your more enjoyable. ठीक है, तो आइए हम लोग कुछ पेंट के न्यू फीचर्स के बारे में जानते हैं और आपके वर्क को और इंजॉयफुल बनाते हैं। तो लेट्स स्टार्ट now. तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। Before learning something new let us first revise a little of what you did before. ठीक है, कुछ नया सीखने से पहले हम लोग थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। तो इसमें हम लोग देखते हैं बेटा एम एस पेंट। ठीक है, M S Paint. M S Paint is a simple graphic program used to draw pictures on the screen and color them in different colors. ठीक है, एम एस पेंट क्या होता है बेटा, एक सिंपल ग्राफिक प्रोग्राम होता है जिसका यूज क्या करने के लिए किया जाता है, पिक्चर ड्रा करने के लिए स्क्रीन पे और कलर करने के लिए। ठीक है, वो भी डिफरेंट डिफरेंट कलर से। You use different available tools to draw. ठीक है, you use, आप यूज कर सकते हो। ठीक है, डिफरेंट अवेलेबल टूल्स, इसके अंदर का जो अलग अलग प्रकार के टूल्स अवेलेबल होते हैं उनको ड्रा करने के लिए। ठीक है, these tools are line tools. ठीक है, ये जो टूल्स होते हैं वो कैसे होते हैं, लाइन टूल्स होते हैं, कर्व टूल्स होते हैं, पॉलीगॉन टूल्स होते हैं, ओवल टूल्स और पेंसिल टूल और मेनी अदर्स। ठीक है, बहुत ढेर सारे होते हैं। तो हम लोग देखते हैं बेटा स्टार्टिंग पेंट प्रोग्राम। ठीक है, पेंट प्रोग्राम को स्टार्टिंग कैसे करते हैं। तो फर्स्ट हम लोग क्या करेंगे बेटे, क्लिक ऑन स्टार्ट बटन। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, स्टार्ट बटन को क्लिक करेंगे, फिर then click the all program. फिर उसी में हम लोग क्या करेंगे, ऑल प्रोग्राम पर क्लिक करेंगे, फिर क्लिक ऑन एसेसरीज। फिर उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, एसेसरीज पे क्लिक करेंगे, फिर देन क्लिक ऑन पेंट। फिर उसके बाद हम लोग पेंट पे क्लिक करेंगे। तो फिर क्या होगा बेटा, the paint program will appear on your computer screen. तो जैसे ही हम लोग क्लिक ऑन पेंट पे करेंगे तो हम लोग का जो पेंट का प्रोग्राम है वो दिखाई देने लगेगा कंप्यूटर स्क्रीन पे। ओके, तो नेक्स्ट देखते हैं आगे क्या बोल रहा है बेटा, ठीक है, पेंट इन्वायरमेंट, ठीक है। तो पेन पेंट इन्वायरमेंट में देखते हैं आफ्टर ओपनिंग पेंट, ठीक है, पेंट ओपनिंग से पहले you will see that paint is completely modified to older version of paint, ठीक है। आप देखोगे कि जो पेंट है वो कम्प्लीटली मॉडिफाई कर दिया गया जो ओल्ड वर्जन था पेंट का उससे। तो now all the items are at the top of the Windows, ठीक है। तो नाउ इस वक्त में जो है कि इस वक्त का जो पेंट है उसमें सभी आइटम्स यहाँ पे बेटा विंडोज़ के टॉप पे हैं। तो let's have a look toward the different component of a new paint windows, ठीक है। तो let's have a look toward, ठीक है। तो आइए हम लोग देखते हैं different component of new paints की, पेंट की पेंट विंडोज़ में जो न्यू कंपोनेंट दिया गया है डिफरेंट टाइप के, उसके बारे में देखते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखेंगे बेटा आप यहाँ पे टाइप बन के आएगा, जैसे ही आप ओपन करोगे तो इसमें क्विक एक्सेस टूल बार होगा, ओके। उसके नीचे पेंट बटन होगा, फिर उसके नीचे आपको दिखेगा क्या, ड्राइंग एरिया, ओके। फिर आगे हम लोग देखते हैं क्विक एक्सेस टूल बार में क्या होगा, ठीक। तो quick access tool bar on the title bar, ठीक है, टाइटल बार पे there is a small bar, ठीक है, एक स्मॉल बार होता है वहाँ पे, that contain a buttons like save, undo and redo etcetera, ठीक है। उसमें क्या होते हैं बेटा, बेटा बटन्स होते हैं जिसमें सेव करने का ऑप्शंस होता है और एंडो और रीडो का भी बटन होता है, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग देखते हैं पेंट बटन। पेंट बटन में क्या है, below the quick access tool bar, ठीक है, just quick access tool bar के नीचे tool bar in on the left side, ठीक है, और उसके लेफ्ट साइड में there is a button called paint button, ठीक है। Just quick access tool bar के नीचे और लेफ्ट साइड में एक बटन होती है जिसको क्या बोलते हैं बेटा, paint button. By clicking this button, ठीक है, इस बटन, इस बटन को क्लिक करने के बाद the main menu of paint will open, will web open which contain a list of options like new option, save, print etcetera, ठीक है। आप जैसे ही क्लिक करते हो बटन, बटन पेंट, ठीक है, पेंट बटन पे, तो आपके क्या हो गया बेटा, जो मेन्यू है पेंट का वो वेपन ओपन होकर के आ जाएगा और उसमें जो कुछ भी लिस्ट, लिस्ट के ऑप्शन होंगे, ठीक है, जैसे न्यू हो गया, ओपन हो गया, सेव हो गया, प्रिंट हो गया एटसेट्रा, ये आपको ओपन होकर के आ जाएगा, जैसे यहाँ पे एक लिस्ट दिखाया, ओके। आगे देखते हैं बेटा टाइप्स।
ठीक, तो टैब देखते हैं। Next to paint button there are two tabs, home tab and view tab in the paint. ठीक है, जैसे ही आप पेंट बटन के नेक्स्ट में जाओगे वहाँ पे टू टाइप्स की बटन्स होंगे। ठीक है, एक तो होम टैब होगा और दूसरा क्या होगा बेटा, view tab. In the home tab you will see all the editing tools. आप जैसे ही होम टैब पे क्लिक करोगे तो आपको क्या दिखाई देगा बेटा, जितने भी एडिटिंग टूल्स होंगे। और इन द व्यू टैब, और व्यू टैब पे आप जैसे ही क्लिक करोगे you will see zoom in zoom out full screen mode option. ठीक है, जब व्यू टैब पे करोगे तो आपको क्या दिखाई देगा, zoom in zoom out full screen, ये आपको ऑप्शंस दिखाई देगा। Okay, you can also select to show rulers and grid lines on the image which can help you uh, align element in an image. ठीक है, you can also select, जैसे ही आप सेलेक्ट करोगे तो रूलर शो होने लगता है। ठीक है, और grid lines on image, image के जो ग्रिड लाइंस होते हैं उस वो शो होने लगते हैं, जो क्या करता है बेटा, which can help you align element in a image. ठीक है, तो जो अब क्या करता है, हेल्प करता है कि जो अलाइन एलिमेंट्स, ठीक है, जो छोटे-छोटे इमेज के छोटे-छोटे पार्ट्स होंगे, ठीक है, उसको आप देख सकोगे। ठीक है, जैसे जूम आउट करोगे, ठीक, तो उसमें रूलर आएगा, ठीक है, तो उसको नीचे ऊपर ऑफ ले जा करके उसको क्लीन अच्छे से देख लोगे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, एक टैब का शॉर्ट फॉर्म बना करके दे दिया वहाँ पे। ठीक है, पेस्ट कॉपी कट, इसको आप लोग ध्यान से देखो, बहुत छोटे-छोटे पार्ट है तो इसलिए इसको बहुत ज़्यादा हम लोग नहीं करेंगे। आप कंप्यूटर लैब में जाओगे तो इसका प्रैक्टिकल करोगे। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं बेटा कलर प्लेट्स। ठीक है, कलर प्लेट में देखते हैं, home tab consist of colour palette. जो होम टैब होता है उसी में होता है क्या बेटा, वो कंसिस्ट करता है कलर प्लेट्स को। You can select any colour you want to use through this palette. ठीक है, आप क्या कर सकते हो, कोई भी एक कलर सेलेक्ट कर सकते हो जिसको आप यूज करना चाहते हो उस प्लेट से। ओके, इसमें फर्स्ट देखते हैं बेटा, इसको इस स्क्रॉल करके ऊपर ले चलते हैं, फिर उसके बाद okay, the colour one box show the active colour. ठीक है, इसमें जो कलर वन बॉक्स है वो क्या करता है, शो करता है एक्टिव कलर। आप फोरग्राउंड कलर, ठीक है। To change the foreground colour click on colour one box and then click on the desired colour on the colour palette, ठीक। आपको क्या करोगे बेटा कि फोरग्राउंड कलर आपको चेंज करना होगा, ठीक है, जिसको आप बैकग्राउंड भी बोल सकते हो, वो कलर आपको चेंज करना होगा। तब क्या करोगे, कलर वन बॉक्स पे क्लिक करोगे, then फिर उसके बाद जो आपको कलर चाहिए, ठीक है, उस कलर की, उस कलर प्लेट पे आप उस कलर के ऊपर क्लिक करोगे, ठीक है। द कलर बॉक्स टू जो होता है वो क्या होता है बेटा, बैकग्राउंड कलर होता है, ठीक। जो कलर टू बॉक्स होता है वो क्या होता है, बैकग्राउंड कलर होता है। The background colour is the default colour of any new image that you create, ठीक है। जो बैकग्राउंड कलर होता है वो कैसा होता है बेटा, डिफॉल्ट कलर होता है। यदि आप कोई न्यू इमेज क्रिएट करते हो तो। To change the background colour click on colour two box and then click on the desired colour in the colour palette, ठीक है। यदि आप बैकग्राउंड कलर को चेंज करना चाहते हो तो कलर टू बॉक्स पे क्लिक करोगे, then फिर उसके बाद आपको जो कलर पसंद होगा इस पे कलर प्लेट पे क्लिक करोगे, ओके। नेक्स्ट देखते हैं बेटा टूल्स इन पेंट, ठीक है। पेंट में टूल्स कौन-कौन से होते हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं। Now we will revise the tools you use before in the previous classes, ठीक है। नाउ अब वी, we will revise, ठीक है, आप लोग रिवाइज करते हो, रिवाइज करते हो वो टूल्स को, ठीक है, जिसको आप लोग प्रीवियस क्लासेस में यूज कर चुके हो। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं बेटा pencil tools. It is use to draw straight wavy and curved lines, ठीक है। जो पेंसिल टूल्स क्या होता है बेटा, वो स्ट्रेट हो गया, ठीक है, हाँ, कर्व टाइप का हो गया, हाँ, वेवी लाइंस हो गया, इसको आपको ड्रॉ करने में हेल्प करता है। It is use to normal pencils, ठीक है, that you can use to draw, ठीक है। एक ऐसा होता है बेटा, इसका यूज होता है एक नॉर्मल पेंसिल जैसे, जैसे नॉर्मल पेंसिल जैसे जिसे आप ड्रॉ करने में यूज करते हो। Free hand drawing can you done using this tools. Free hand, ठीक है, जो आप अपने फ्री हैंड से इस ड्राइंग को, drawing can be done using this tools, इस टूल्स का इस्तेमाल करके आप क्या करोगे बेटा, फ्री हैंड ड्राइंग बना सकते हो। अब इसमें देखते हैं सेकंड दिया eraser tool, eraser tool.
This tool is just like your normal eraser which is use to erase a drawing on a part of it. ठीक, जो इरेजर टूल्स होता है क्या कैसा होता है बेटा, ये जस्ट आपके नॉर्मल इरेजर जैसा होता है, जिसका यूज क्या किया जाता है, जैसे भी आपको ड्राइंग हो, ठीक है, उसको इरेज करना हो या उसके किसी पार्ट को इरेज करना हो तो उसको यूज में लिया जाता है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं brush tools. You can draw free hand lines of different style with this tool. इसे आप क्या कर सकते हो बेटा, क्या फ्री हैंड लाइंस, ठीक है, आप कोई भी लाइन ड्रा करना चाहते हो फ्री हैंड से तो आप इससे ड्रा कर सकते हो, वो भी डिफरेंट स्टाइल में, ठीक है। This tool can also be use to colour the drawing, ठीक है, और ये टूल्स ड्राइंग को कलर करने में भी यूज किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं बेटा लाइन टूल्स, ठीक है। This tool use to draw horizontal, vertical और straight slanting a straight line of the different thickness, ठीक है। जो लाइन टूल्स होता है उसका क्या किया जाता है बेटा, हॉरिजॉन्टल लाइन और वर्टिकल लाइन हो गया, ठीक है, आ स्लैंटिंग हो गया, आ स्ट्रेट लाइन हो गया, आप इसको डिफरेंट डिफरेंट थिकनेस में ड्रा कर सकते हो। उसके बाद देखते हैं रेक्टेंगल टूल्स दिया हुआ, it is use to draw square and rectangle. इसका यूज कहाँ पे किया जाता है बेटा, यदि आपको स्क्वायर और रेक्टेंगल ड्रा करना हो तो उसके में, ठीक है। फिर आगे देखते हैं circle tools. You can draw different circle और oval shape figure by using this tools, ठीक है। सर्कल टूल्स का इस्तेमाल कहाँ पे करते हैं बेटा, आप कोई भी ओवल शेप और सर्कल बनाना चाहते हो तो वहाँ पे इसका यूज कर सकते हो, ठीक है। राउंडेड रेक्टेंगल टूल्स, ठीक है, राउंडेड रेक्टेंगल टूल्स, अब इसका देखते हैं इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है। This tool is also used to draw square and rectangle but with rounded corner. जो राउंडेड रेक्टेंगल टूल्स होता है इसको, इसका भी इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है बेटा, स्क्वायर और रेक्टेंगल्स बनाने में, बट इसका जो कॉर्नर होगा वो कैसा होगा, राउंडेड होगा, ठीक है। फिर देखते हैं polygon tools. This tools is use to draw triangle और अदर ज्वाइनिंग शेप, ठीक है। पॉलीगन टूल्स का कहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है बेटा, कोई ट्रायंगल्स आपको ड्रा करना है तो उसके यूज में, और कोई भी ज्वाइनिंग शेप होगा तो उसके लिए। कर्व टूल्स का, this tools use to draw different curve shape object, ठीक है। कर्व टूल्स का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है बेटा, आप कोई भी कर्व शेप का ऑब्जेक्ट बनाना चाहते हो तो उस पर ड्रा करने में। Text tools, you can write text on your drawing area by using this tools. यदि आप कुछ भी राइट करना चाहते हो अपने ड्राइंग एरिया पे कोई भी टेक्स्ट, तो उस पर आप टेक्स्ट टूल का इस्तेमाल करके कुछ भी राइट कर सकते हो। नेक्स्ट देखते हैं बेटा select tools.
ठीक है, select tools is use to select and drawing और अ पार्ट ऑफ it. ठीक है, जो सेलेक्ट टूल्स होता है उसका कहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है बेटा, यूज किया जाता है सेलेक्ट करने के लिए ड्राइंग को, हाँ उसके किसी एक पार्ट को। ठीक, it also allow to move the object from one place to another. ठीक है, और ये क्या करता है बेटा, अलाउ करता है मूव करने के लिए, ठीक है, एक ऑब्जेक्ट से एक ऑब्जेक्ट को, ठीक है, वो एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक। नेक्स्ट देखते हैं some advance features in Paint. अब आगे देखते हैं बेटा कुछ एडवांस फीचर्स जो दिया गया है पेंट्स में उसको। Apart from tools you have learn there are many other features in Paint that you can use while drawing. ठीक है, अपार्ट फ्रॉम टूल्स, टूल्स के बाद आप क्या करोगे बेटा, you have learn, आप सीखोगे, there are many other features. ठीक है, और कुछ फीचर्स जो पेंट में दिया गया है उसको आप सीखोगे, that you can use while drawing. ठीक है, जिसका आप यूज क्या करोगे बेटा, ड्राइंग करते समय यूज करोगे। ठीक है, resizing and resize and skew. ठीक है, resize, resize command is use to change the size of the drawing by making it taller और शॉर्टर। जो रिसाइज कमांड होगा उसका यूज कहाँ पे करते हैं बेटा, उसकी साइज को चेंज करने के लिए ड्राइंग का। ठीक है, उसमें आके तो आप छोटा बना सकते हो और बड़ा बना सकते हो। ठीक है, और स्क्यू कमांड, ठीक है, स्क्यू में तिरछा, ठीक है, टेढ़ा करना, तिरछा करना। स्क्यू कमांड का इस्तेमाल कहाँ पे करते हैं बेटा, जब आप किसी भी इमेज को और ड्राइंग को ट्विस्ट करना चाहते हो, ठीक हो, हल्का सा घुमाना चाहते हो, जैसे किसी एंगल पे, ठीक है, आपको 35 डिग्री एंगल और 45, 50, 60 किसी भी एंगल पे आपको ट्विस्ट करना है तो क्या करोगे, स्क्यू इमेज का, स्क्यू कमांड को चलाओगे। Okay, resizing in image, image को रिसाइजिंग कैसे करते हैं उसको इसके बारे में देखते हैं। क्या करेंगे बेटा, होम टैब पे क्लिक करेंगे, then select पे, फिर उसके बाद क्या करेंगे, select the image by dragging the mouse over it. ठीक है, फिर इमेज को सेलेक्ट करेंगे, उसको ड्रैगिंग करेंगे माउस के साथ ऐसे। ठीक है, फिर उसके बाद क्या करेंगे बेटा, क्लिक, हाँ रिसाइज, रिसाइज पे ले जाके क्लिक करेंगे, resize and skew dialog box appear. ठीक है, जैसे आप रिसाइज पे क्लिक करोगे आपको रिसाइज और स्क्यू डायलॉग बॉक्स अपीयर हो जाएगा। फिर then उसके बाद क्या करोगे बेटा आप, resize sorry select the maintain aspect ratio. ठीक है, क्या करोगे आप, select the maintain aspect ratio checkout.
उस पर क्लिक करोगे then फिर उसके बाद क्या करोगे, select ratio button on pixels. फिर उसके बाद क्या करोगे, रेशियो बटन के जो पिक्सल्स होगा उस पर आप सेलेक्ट करोगे। Then उसके बाद क्या करोगे, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल वैल्यू आप डालोगे, ठीक है, जितना आपको रखना। फिर उसके बाद क्या करोगे, क्लिक करोगे ओके पे। फिर उसके बाद क्या होगा बेटा, the new size of the image appear, ठीक है। फिर उसके बाद इमेज इमेज का न्यू साइज आपको अपीयर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं बेटा स्कीविंग एंड इमेज, ठीक है, इमेज को कैसे तिरछा बनाते हैं, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप देखो कि पहले इमेज ऐसा हुआ, ठीक है, इसको इसको करके कैसे बनाते हैं। आप होम पैड पे, फिर उसके बाद सेलेक्ट, फिर आप क्या करोगे बेटा, select the image by dragging and mouse over it, ठीक है। सेम प्रोसेस उसमें भी चल रहा था रिसाइजिंग में, आप क्या करोगे, क्लिक करोगे रिसाइजिंग पे, अब यहाँ देखो जाएगा, ठीक है। आपको क्या होगा, resize and skew dialog box appear हो जाएगा। फिर उसके बाद आप क्या करोगे, type the amount of skew and the horizontal and vertical box, ठीक है। आप इस पर टाइप करोगे कि हॉरिजॉन्टल से कितना स्क्यू करना है और वर्टिकल से। फिर उसके बाद क्या करोगे, क्लिक ऑन ओके, ओके पे क्लिक करोगे, ठीक है। जैसे ही आप ओके पे क्लिक करोगे, आपको देखो ए इमेज हल्का हल्का सा क्या हो गया, ट्विस्ट हो गया ना, ट्विस्ट होकर क्या आ जाएगा, ठीक है। The new image will appear, आपको तुरंत ही नया इमेज अपीयर हो जाएगा। ओके, अब देखते हैं बेटा फ्लिप एंड रोटेट, ठीक है। फ्लिप करना हो और रोटेट करना हो तो फिर क्या करेंगे, बाय यूजिंग फ्लिप कमांड, ठीक है। फ्लिप कमांड का इस्तेमाल कब करते हैं, you can create a mirror image, ठीक है। जब आपको कोई मिरर इमेज बनाना हो, ठीक है, तब क्या करोगे बेटा, फ्लिप कमांड का, फ्लिप कमांड को चलाओगे। फिर उसके बाद क्या करोगे, by using rotate rotate command, ठीक है। रोटेट कमांड का यूज कहाँ पे करते हो, जब आप क्या करोगे, किसी भी you can change the position of angle in different angle, ठीक है। आप इमेज के क्या करोगे, पोजीशन को चेंज करना चाहते हो डिफरेंट एंगल पे, तो उस पर आप क्या करोगे बेटा, रोटेट का कमांड चलाओगे। Then उसके बाद ये देखो होम आएगा, सेलेक्ट आएगा, फिर उसके बाद क्या करोगे, ड्रैगिंग ओवर it, फिर उसके बाद रोटेट पे जाओगे, ठीक है। थर्ड ऑप्शन तक तो आपको कॉमन है। फिर उसके बाद क्या करोगे, फोर्थ स्टेप पे उसमें कहाँ पे जा रहे थे, रिसाइजिंग वाले में, बट इसमें कहाँ करेंगे, रोटेट वाले पे, ठीक है। आपको rotate and flip option appear हो जाएगा। अब फिर उसके बाद डालोगे आपको कितने, click on rotation direct direction you want, for example से 90 डिग्री, 160 डिग्री या 270 डिग्री, आप जितना चाहते हो रोटेट करना उसको आप डालोगे। फिर उसके बाद जैसे ही आप ओके करोगे आपको वो इमेज जा करके दिखाई देगा, ठीक है। 90 degree, this image rotate in this for example image rotate in 90 degree left, ठीक। तो आपको तुरंत इमेज दिखाई देगा आपको रोटेट किया हुआ। ओके, फिर उसके बाद देखते हैं बेटा zoom in and zoom out, zoom in and zoom out कैसे करते हैं।
ठीक, you can use zoom in and zoom out tools to get the bigger and smaller view of the image. ठीक है, आप क्या करोगे, कोई भी ड्राइंग है या इमेज है उसको छोटा करना है बड़ा करना हो, ठीक है, तो उसमें आप जूम इन और जूम आउट कमांड को चलाओगे। ठीक है, तो zoom in in the image you can also press control plus page up key. ठीक है, क्या करोगे, कंट्रोल के साथ पेज अप की आप प्रेस करोगे कीबोर्ड का, तब क्या क्या होगा बेटा, जूम इन हो जाएगा। ठीक है, अब जूम आउट के लिए क्या करोगे, कंट्रोल प्लस पेज डाउन की आपको प्रेस करना होगा। ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप क्या करोगे बेटा, आप व्यू पे जाओगे, click on view tab, click on the following option. ठीक है, अब उसके बाद क्या करोगे, फॉलोइंग ऑप्शन पे क्लिक करोगे, फिर उसके बाद क्या करोगे, click on zoom in, increase the zoom level. ठीक है, जूम लेवल को इंक्रीज करने के लिए जूम आउट पे करोगे, रिड्यूस करने के लिए जूम का लेवल। फिर उसके बाद क्या करोगे आप, click on hundred percent to see the actual size of image. ठीक है, आप क्या करोगे, hundred click on hundred percent पे आप क्लिक करोगे। ठीक है, एक्चुअल साइज देखना होगा इमेज का। तो फिर उसके बाद क्या होगा बेटा, आपको इमेज आप ये देख रहे हैं रिगार्डिंग टू ऑप्शन, जैसे आप क्लिक किए रहोगे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं क्रॉप इमेज। ठीक है, इमेज को क्रॉप कैसे करते हैं। If you want to see only the selected part of an image, ठीक है, यदि आप चाहते हो कि आप किसी इमेज के जिस पार्ट को सेलेक्ट किए हो वहीं आपको दिखाई दे, तो क्या होगा बेटा, you can use crop features for it. आप इसमें क्या करोगे, उसके क्रॉप फीचर्स को यूज कर सकते हो। After cropping only selected part of an image in visible. ठीक है, आफ्टर क्रॉपिंग जैसे ही आप क्रॉप करोगे तो आपको क्या होगा, जितने भी सेलेक्टेड पार्ट होंगे इमेज के वहीं आपको विजिबल होंगे, वहीं आपको दिखाई देंगे। ओके, तो इसमें फर्स्ट आप क्या करोगे बेटा, क्लिक करोगे होम टैब पे, फिर उसके बाद सेलेक्ट, सेलेक्ट पे जाओगे, फिर उसके बाद क्या करोगे, select the part of the image you want to see. ठीक है, फिर उसके बाद क्या करोगे बेटा, क्लिक ऑन क्रॉप। फिर उसके बाद आपको क्या दिखाई देगा, only the selected part of appear. ठीक है, जितना आप सेलेक्ट किए रहोगे उतने भी आपको इमेज का पार्ट दिखाई देगा। जैसे फॉर एग्जांपल देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या था, टोटल था, लेकिन मैंने सेलेक्ट किया यहाँ पे इतना, फिर उसके बाद हमको इतना ही दिखाई दिया। ठीक है, उसके बाद हम लोग देखते हैं बेटा copy and paste. Copy and paste में देखते हैं क्या होता है। मतलब through copy and paste command you can copy the image from one place and paste it in the another place. ठीक है, क्या होगा बेटा, यहाँ पे एक प्लेस से कॉपी कर सकते हैं और उसमें पेस्ट कर सकते हैं अनदर प्लेस पे। Copying image allow you to make duplicate image in the drawing area. ठीक है, जो कॉपिंग इमेज होता है वो क्या करता है बेटा, आपको उस इमेज का डुप्लीकेट देता है। ठीक है, फिर आप क्या कर सकते हो, you can save save our time by not drawing the same image again and again. तो जिससे आपको क्या होगा बेटा, आप अपने टाइम को सेव कर सकते हो, उसी सेम ड्राइंग को आप बार बार नहीं ड्रा करोगे। ठीक है, बार बार। ओके, नेक्स्ट देखते हैं इसमें क्या दिया है, क्या करोगे। फिर उसके बाद बेटा click on home tab, home tab पे जाएंगे, फिर सेलेक्ट, सेलेक्ट ऑप्शन पे जाएंगे, फिर उसके बाद क्या करेंगे बेटा, select an image by drawing the mouse over it, ठीक है। फिर अब वो हम क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे इमेज के ऊपर, उसमें क्या करना, ड्रैगिंग माउस, ड्रैगिंग माउस करेंगे, ठीक है। इसके ऊपर आप सेलेक्ट कर लेंगे, फिर क्या करेंगे, कॉपी ऑन कॉपी पे क्लिक करेंगे। फिर हाँ उसके बाद हमको स्टार्ट करना है तो क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस सी भी चला लेंगे, ठीक है। कंट्रोल सी से क्या होता है, कॉपी। उसके बाद क्या करेंगे बेटा, पेस्ट, क्लिक एंड पेस्ट पे करेंगे, आप कंट्रोल प्लस we, आप कीबोर्ड का कंट्रोल प्लस we paste करेंगे तो क्या हो जाएगा, वो पेस्ट हो जाएगा, ओके। फिर the duplicate image will appear in the drawing area, ठीक है। जैसे ही आप कॉपी करके पेस्ट करोगे, कंट्रोल सी करके कंट्रोल we करोगे, आपको उसी की एक डुप्लीकेट कॉपी आपको दिखाने लगे, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होगा कि now the, now place the mouse pointer on the selected image and draw it the anywhere in drawing area. जो माउस पॉइंटर का प्लेस है, ठीक है, सिलेक्टेड इमेज का, उसको आप क्या कर सकते हो, कहीं भी ड्राइंग एरिया पे आप ड्रॉ कर सकते हो, ओके। नेक्स्ट देखते हैं cut and paste. Cut and paste और use to cut the image from its original place and paste on the another place within the your drawing area, ठीक है। अब कट से क्या करते हो बेटा, जो इमेज का ओरिजिनल प्लेस होगा वहाँ से आप कट कर लोगे और उसको पेस्ट करोगे अनदर प्लेस पे, किसी दूसरे प्लेस पे ड्राइंग एरिया के, ठीक है। Cutting image will remove the image from the drawing area. जब आप इमेज को कट कर दोगे तो वो रिमूव हो जाता है, ठीक है, ड्राइंग एरिया से रिमूव हो जाएगा, नहीं उसका जो ओरिजिनल प्लेस रहेगा वहाँ से वो रिमूव हो जाएगा। इसमें क्या करोगे बेटा, आप सबसे पहले होम टैब पे जाओगे, then select करोगे, फिर उसके बाद क्या करोगे, इमेज को ड्रैगिंग करोगे, फिर उसके बाद क्या होगा, क्लिक ऑन कट पे करोगे, आप कंट्रोल प्लस एक्स करोगे, फिर उसके बाद क्या होगा, the image will disappear from the paint windows, ठीक है। जो इमेज है वो पेंट विंडोज से डिसअपियर हो जाएगा। Now open the windows area where you want to place the image. फिर आप क्या करोगे, उस विंडोज एरिया को ओपन करोगे जहाँ पे आप इस इमेज को रखना चाहते हो। तो फिर उसके बाद क्या करोगे बेटा, कंट्रोल प्लस सॉरी उस इमेज को पेस्ट करोगे तो उसमें आप क्या करोगे, कंट्रोल प्लस बी जैसे ही प्रेस करोगे वो क्या होगा, आपका इमेज पेस्ट हो जाएगा। फिर then image, then image will appear in the drawing area. फिर उसके बाद क्या होगा, वो आपको इमेज दिखाई देने लगेगा अपने ड्राइंग एरिया पे। फिर सेव और इमेज, अपने इमेज को सेव कैसे करोगे आप, इसको देख दो। You can save और इमेज फॉर फ्यूचर यूज, ठीक है। जो अपना इमेज है उसको आप फ्यूचर यूज के लिए क्या करोगे, saving an image allow You to review it later and edit the image. क्या करेंगे बेटा, सेविंग एन इमेज। जैसे ही आप सेविंग एन इमेज पे जाओगे तो क्या करोगे, आपको अलाउ करता है रिव्यू देखने के लिए, ठीक है। It later and edit the image, आप उसको क्या कर सकते हो, कोई भी एडिट वगैरह करना हो तो उस इमेज पे आप कर सकते हो, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करोगे बेटा, click on the paint button, paint button में आप क्लिक करोगे, फिर paint menu will appear, paint menu आपको अपीयर हो जाएगा, ठीक है। क्लिक ऑन सेव ऑप्शन, आप क्या करोगे उस पर जाकर के सेव ऑप्शन पे क्लिक करोगे, आप, आप डायरेक्ट कंट्रोल प्लस एस कर लोगे, ठीक है, कीबोर्ड से। क्या हो जाएगा बेटा, वो सेव हो जाएगा, ठीक है। The save as dialog box appear, तो क्या हो जाएगा आपको, save as dialog box appear हो जाएगा। तो फिर type the name of the image in file name, ठीक है। आप उसका जो नाम देना चाहोगे उसमें आप क्या करोगे, जो टेक्स्ट बॉक्स होगा उस पर आप टाइप कर दोगे। फिर उसके बाद क्या करोगे, click on save to save our image, ठीक है। जैसे ही आप फिर क्लिक करोगे सेव पे, आपका इमेज सेव हो जाएगा, ओके। तो ये प्रोसेस था हम लोग के बेटा पेंट में, जो पेंट का न्यू फीचर्स था। तो हम लोग का चैप्टर कंप्लीट होता है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ नेक्स्ट चैप्टर में, ओके। Thank you.